हेलो फ्रेंड्स, आज संडे है। हफ्ते में एक ही दिन तो मिलती है ऑफिस से छुट्टी, और संडे मतलब घर का तो बहुत सारा काम रहता है। इसलिए मैंने सोची चलो आज सिर्फ लंच में भेज दाल एंड Lotte Macher Jhuri बनाऊंगी। बंगाल हो या घोटी, मुझे तो लगता है कि सभी लोगों को Lotte Macher Jhuri गर्मा गर्म राइस के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। मेरी मायका एंड मेरी ससुराल दोनों ही तरफ बंगाल है, इसलिए मेरी माँ को एंड मेरी सासू माँ दोनों के ही देखी है कैसे Lotte Macher Jhuri बनाती है। आज वही रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, जिसको हम बंगाली में फोड़न कहते हैं। उसी फोड़न में पहले ही मैं black cumin and red chilli add करेंगे, फिर उसमें चॉप्ड अनियन देंगे, फिर थोड़ा सा जिंजर, गार्लिक, थोड़ा सा नमक, टर्मरिक एंड फिर चॉप्ड टोमेटो उसमें ऐड करेंगे। फिर अच्छे तरह से उसको मिक्स करेंगे। फिर Kashmiri red chilli powder and green chilli add करेंगे। अगर आप लोग पसंद करते हैं पोटैटो देना तो आप लोग पोटैटो दे सकते हैं। कुछ लोगों को पोटैटो पसंद नहीं आता है इस रेसिपी में, पर अगर मेरी परिवार की बात करें तो मेरी परिवार का सभी लोगों को पोटैटो इस रेसिपी में बहुत ही अच्छा लगता है, इसलिए छोटे-छोटे आलू इसमें मैं ऐड करूंगी। फिर फ्राई हो जाने के बाद उस पोटैटो को एक बोल में रख दूंगी। फिर लोटे फिश को स्टीम में रखूंगी दो मिनट के लिए। जब तक स्टीम में है चलो थोड़ा सा बर्तन धो ही लेते हैं, फिर देखते हैं कितने टाइम लगेंगे। मेरे देवांश को दाल खाने में बहुत ही अच्छा लगता है, इसलिए उसके लिए तो मुझे रोज ही दाल बनाना पड़ता है। उधर दो मिनट हो गए हैं। Once the fish is soft, you can easily pick out the spine. Then stir and mix everything together. चलो मेरे Lotte Macher Jhuri तो रेडी हो ही गया है। थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए मैं थोड़ा सा चॉप्ड कोरिएंडर लीफ ऐड करूंगी। सच में गरम राइस के साथ Lotte Macher Jhuri खाने का मज़ा ही कुछ अलग है। आप लोग कमेंट करके बताओ आज Sunday lunch में आप लोगों ने क्या-क्या बनाया। तब तक बाय।